आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला कौन सा है, जानते हैं आप? अगर नहीं जानते हैं तो सुन लीजिए।
Secular, secular,
secularism,
secular, secularism.
The secular.
और ये सेक्युलरिज्म घोटाला किसकी आड़ में चलता है, ये भी नहीं जानते हैं, समझ लीजिए।
कम्युनल, कम्युनल, सांप्रदायिक,
सांप्रदायिकता, कम्युनलिज्म,
सांप्रदायिक, कम्युनल।
और किससे बचने के लिए कम्युनलिज्म की आड़ में सेक्युलरिज्म का घोटाला चलता है, ये भी जानना जरूरी है।
भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार,
भ्रष्टाचार,
भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार।
भ्रष्टाचार,
सेक्युलरिज्म की आड़ में किस प्रकार नेता अपनी करस्तानी को छिपा लेते हैं, इसके लिए सरजी का बयान सुनना जरूरी है। वही सरजी जिन्होंने अन्ना की आड़ में भ्रष्टाचार के खिलाफ पूरे देश में एक आंदोलन खड़ा कर दिया था, लेकिन जैसे ही सत्ता के रास्ते पर चले तो उन्होंने तुरंत ईमानदारी की राजनीति छोड़ दी और सेक्युलरिज्म को ढाल बना लिया।
आज हमारे देश के सामने दो सबसे बड़ी समस्याएं हैं, भ्रष्टाचार और सांप्रदायिकता। और सांप्रदायिकता को मैं भ्रष्टाचार से ज़्यादा बड़ी समस्या मानता हूं।
आप सेक्युलरिज्म के घोटाले को सही से समझ पाएं, इसके लिए आपको सेक्युलरिज्म और कम्युनलिज्म के अंतर को समझना जरूरी है। अगर ये अंतर ही नहीं समझेंगे तो वो जो सेक्युलरिज्म घोटाला है वो कैसे समझेंगे, जो कांग्रेस आज़ादी के समय से कर रहे हैं। अब मैं इसके लिए आपको जो पहला उदाहरण देना चाहता हूं वो है घोर मोदी विरोधी एक विवादास्पद पत्रकार रोहिणी सिंह, जिनका दो ट्वीट आपके सामने रख रहा हूं। एक ट्वीट सेक्युलरिज्म का उदाहरण है और एक ट्वीट कम्युनलिज्म का। अब आप ये दोनों ट्वीट देखिए। 12 नवंबर 2021 के ट्वीट के मुताबिक सड़क पर नमाज पढ़ने का अधिकार, सड़क पर नमाज पढ़ने का अधिकार, ये सेक्युलरिज्म का उदाहरण है। अब दूसरा ट्वीट देखिए, ये 24 अप्रैल 2022 का है। इस ट्वीट के मुताबिक सड़क पर हनुमान चालीसा पढ़ने की बात कह देना भी कम्युनलिज्म का उदाहरण है। समझ में आ गया ना? ये ट्वीट भले ही रोहिणी सिंह का हो, लेकिन आप चाहें तो इसमें नाम बदल सकते हैं। इसमें राहुल से लेकर के Kejriwal, ममता से लेकर मुलायम तक किसी का भी नाम डाल दीजिए इस ट्वीट में, आपको सेक्युलरिज्म और कम्युनलिज्म का उदाहरण यही होगा। अगला उदाहरण देखिए, स्कूल कॉलेजों में यूनिफॉर्म के नियमों को ध्वस्त कर hijab पहनने की मांग करना सेक्युलरिज्म का उदाहरण है। अब ठीक उसी कर्नाटक में बहुसंख्यकों का यह कहना कि हम पर क्यों हलाल थोपा जा रहा है, ये कम्युनलिज्म का उदाहरण है। कर्नाटक के ही एक कॉलेज की छात्रा मुस्कान ने जब अपने कॉलेज कैंपस के अंदर अल्लाहू अकबर का नारा लगाया तो ये सेक्युलरिज्म का उदाहरण बन गया। उस लड़की को शेरनी कहा गया, उसे एक कांग्रेसी नेता ने तो आईफोन दे दिया। लेकिन वहीं दूसरी तरफ झारखंड में एक कॉलेज के अंदर जब दो विद्यार्थियों ने जय श्री राम का नारा लगाया तो वो कम्युनलिज्म का उदाहरण बन गया और उसे आईफोन या गिफ्ट क्या मिलेगा, उसे कॉलेज से ही सस्पेंड कर दिया गया। समझ में आ रहा है ना? मतलब एक कॉलेज में ही अगर आप अल्लाहू अकबर का नारा लगाते हैं तो वो सेक्युलरिज्म, और जय श्री राम का नारा लगाते हैं तो वो कम्युनलिज्म। एक और उदाहरण देखिए, जामिया मिलिया इस्लामिया समेत देश की दूसरी यूनिवर्सिटी जेएनयू या जितनी भी यूनिवर्सिटी है, वहां जब इफ्तार पार्टी होती है तो वो सेक्युलरिज्म का उदाहरण बनता है। लेकिन ठीक उसी समय में अगर जेएनयू में आप रामनवमी के दिन पूजा करवा लें, हवन करा लें, तो वो कम्युनलिज्म का उदाहरण बन जाता है। याद है ना, ये दोनों घटनाएं हाल की हैं। अगला उदाहरण देखिए, Janhangirpuri में एक मस्जिद के आगे के जो अवैध निर्माण है उसको अगर आपने गिरा दिया तो वो कम्युनलिज्म का उदाहरण बन जाता है। और ये तो अभी हाल ही की घटना है। किस प्रकार से आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, लेफ्ट और जितनी भी विपक्षी पार्टियां हैं उसने कितना हंगामा खड़ा किया। टीवी डिबेट्स में बताया कि ये कम्युनलिज्म चल रहा है बीजेपी का। मतलब वो मस्जिद के आगे का जो अतिक्रमण किया हुआ इलाका है उसको गिराया गया था। लेकिन ठीक उसी समय में अलवर में, राजस्थान में 300 साल पुराने एक शिव मंदिर को ढा दिया गया और उस माने अतिक्रमण के नाम पर, तो वो सेक्युलरिज्म का उदाहरण बन गया। अब जरा सोचिए कि 300 साल पुराना एक मंदिर वो किस प्रकार से अतिक्रमण कर सकता है। अरे भाई, मंदिर के आसपास के इलाके को आपने अगर प्लॉट बना दिया, घर बना दिया, बेच दिया, तो उसने ना अतिक्रमण किया, उस सरकार ने किया, मंदिर ने थोड़ी किया। लेकिन खैर बात उसकी नहीं है, बात यह है कि अगर मस्जिद के सामने अगर अतिक्रमण किए हुए इलाके को कोई ढा दे तो वो कम्युनलिज्म, और 300 साल पुराने मंदिर को गिराना सेक्युलरिज्म का उदाहरण है। ठीक इसी प्रकार से दूसरे देश से अवैध रूप से भारत में बसे रोहिंग्या मुसलमानों को भारत से निकालने की बात कहना ये कम्युनलिज्म का उदाहरण है। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान में करौली हिंसा के बाद जो हिंदू अपने अपने घर बार को छोड़ करके डर से बाहर जा रहे हैं वो सेक्युलरिज्म का उदाहरण है। सेक्युलरिज्म और कम्युनलिज्म का एक बड़ा उदाहरण आपको ममता दीदी के बयानों में भी दिख सकता है। अगर ममता दीदी के सामने कोई जय श्री राम का नारा लगा दे तो वो कम्युनलिज्म कहलाएगा। खुद सुनिए।
लेकिन खुद ममता दीदी अगर अल्लाहू अकबर का नारा लगाएं तो ये सेक्युलरिज्म का उदाहरण माना जाएगा।
আমরা আল্লাহর কাছে দোয়া করে বলি, ইনশাআল্লাহ আল্লাহ তাআলা সকলকে ভালো রাখো। আল্লাহ লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ, সকলকে ভালো রেখো।
वैसे सेक्युलरिज्म और कम्युनलिज्म के उदाहरण तो कई हैं, मैंने बहुत रिसर्च किया, बहुत सारे उदाहरण मिलेंगे, लेकिन अब मैं अपनी बात को Supreme Court के एक उदाहरण से ख़त्म करना चाहता हूं। आप देखिए, एक तरफ Supreme Court ने मस्जिदों में महिलाओं के प्रवेश की अनुमति देने वाली याचिका पर सुनवाई करने से इसलिए मना कर दिया कि यह किसी पीड़ित मुस्लिम महिला द्वारा नहीं लाया गया है। शायद इसमें कम्युनलिज्म वाला एंगल रहा होगा, क्योंकि इसमें अखिल भारत हिंदू महासभा ने याचिका दायर की थी। आप देखते रहिएगा। लेकिन दूसरी तरफ Supreme Court ने केरल के अयप्पा मंदिर में महिलाओं के प्रवेश को लेकर दायर जो याचिका थी उस पर सुनवाई भी हुई और उस पर फैसला भी सुनाया, और ये फैसला सुनाया कि महिलाओं को प्रवेश का अधिकार मिलेगा। और याद रखिएगा, अयप्पा मंदिर में महिलाओं के प्रवेश के लिए जो याचिका दायर की गई थी उसमें एक जो प्रमुख नाम था वो था रेहाना फातिमा का, वही सबसे आगे थी और उन्होंने ज़बरदस्ती मंदिर में प्रवेश करने का भी प्रयास किया, जबकि वो दूसरे धर्म से थी। इसे आप सेक्युलरिज्म की कैटेगरी में रख सकते हैं। साथियों, याद रखिएगा, देश शुरू से ही इस सेक्युलरिज्म घोटाले से दो चार होता रहा है। जब देश आज़ाद हुआ और संविधान का निर्माण किया जा रहा था तो उस समय भी इस सेक्युलरिज्म को, मतलब घोटाले को इसमें शामिल करने की कोशिश की गई और उस समय लेकिन ये नाकामयाब क्यों हो गई ये भी जानिएगा, क्योंकि संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी ने इसका पुरजोर विरोध किया। मतलब उन्होंने कहा कि क्यों सेकुलर शब्द संविधान में होना चाहिए, और उनके विरोध की वजह से जो प्रियम्बल है, प्रस्तावना, उसमें सेकुलर शब्द को शामिल नहीं किया गया। लेकिन 1976 में याद है जब इंदिरा गांधी ने देश में इमरजेंसी थोप दी थी, उस समय जब संविधान की आत्मा को तहस नहस कर दिया गया था, उस 42वें संशोधन में इस सेक्युलर शब्द को संविधान में जोड़ा गया था। साथियों, एक बात याद रखिएगा, जिस नेता और दल को भ्रष्टाचार के आरोप से बचना हो वो सेक्युलरिज्म की चाल चलता है। जिस नेता और दल के पास अपना विजन ना हो वो सेक्युलरिज्म की छद्म राजनीति करता है।
जिस नेता और दल को सिर्फ जाति और धर्म से ही चुनाव लड़ना हो, इसी के बल पर चुनाव लड़ना हो, वो सेक्युलरिज्म का खेल खेलता है। कुल मिलाकर देखें तो ये जो सेक्युलरिज्म घोटाला है ये देश का सबसे बड़ा घोटाला है और जितनी जल्दी जनता इसे समझ जाए वो देश के लिए हितकर है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।